हेलो दोस्तो मैं हूँ विशाल और आज के इस वीडियो में हम आपको बताने जा रहे हैं एक इसे प्रोफिटेबल बिजनस के बारे में जिसकी डिमांड मार्केट में बहुत जादा है इसलिए आप इस वीडियो को सुरू से लेकर एकदम आखरी तक देखते रहिए दोस्तो इसी कई सारी जगए होती है जहां लोगों को अपना किसी भी चीज का रजिस्ट्रेशन करवाना होता है जिसे स्कूल, कोलेज, बेंक या फिर कोई सरकारी काम में लोग अपना किसी भी चीज का रजिस्ट्रेशन करवाते हैं तो रजिस्ट्रेशन फॉर्म के साथ लोगों क अपने documents यानि दस्तावेजों की photocopy को attach करने की जरूरत होती है इसकी अलावा और भी बहुत सारे इसे काम होते है जहां लोगों को paper की बहुत सारी photocopy करवाने की जरूरत होती है तो दोस्तों मैं आपको ये बताना चाह रहा हूँ कि market में photocopy shop business की बहुत जाता demand है और जो लोग photocopy shop का business करते हैं वो लोग सिर्फ photocopy करके ही महीने का अच्छा खाजा पेसा कमा रहे हैं तो अगर आप भी ये photocopy shop का business करेंगे तो आप भी अच्छा पेसा कमाओगे ये नहीं कहूंगा चोकि आप कमा ही लोगे बड़े आराम से literally तो चलिए सबसे पहले पेसा कमाने की बात करते हैं देखिए अगर आप photocopy shop में printout निकालने के काम करेंगे तो आपको एक printout निकालने के 10 रुपे मिलेंगे तो अगर आप एक दिन में सिर्फ 100 printout निकालते हैं ना तो आप सिर्फ एक दिन में ही 1000 रुपे कमा लेंगे अगर आप एक दिन का 1000 कमाएंगे तो महीने का total 30,000 रुपे हो जाता है तो आप बात करते हैं कि photocopy shop business करने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा रुम आपको रेंड पर मिल जाएगा यानि किराय पर बड़े आराम से आप बात करते हैं photocopy shop business के लिए license और registration की तो दोस्त आपको photocopy shop business के लिए किसी भी license और registration करवाने की ज़रूत नहीं होती है लेकिन आपको अपनी photocopy दुकान खुलने के लिए आपको trade license और GST registration करवाना होगा इसके लिए आपको अपने छेदर के GST सुईदा केंडर में जाना होगा तो दोस्तो इस photocopy shop business में कोई नुकसान नहीं है बस फाइदा ही फाइदा है क्योंकि इस business की demand बाजार में कभी भी कम नहीं होने वाली है और आप इस business को बड़े ही आराम से सुरू कर सकते हैं तो दोस्तो इस वीडियो को लाइक कर दो और चेनल को सब्स्राइब करके घंटा जरूर दबा देना और कुछ ना चाहते हो कुछ मुझसे तो नीचे comment कर दो फिर मिलता हूँ में नेक्स्ट वीडियो में